चैप्टर है work energy and power and topic है Perfectly inelastic collision. तो क्वेश्चन है कि a body of mass 2 kg is moving with velocity 10 metre per second towards east. मतलब एक मास है 2 kg जिसकी वेलोसिटी है 10 मीटर पर सेकेंड, जो मूव्स कर रहा है ईस्ट की तरफ। बनाए यहाँ पे वेस्ट, तो जो मास है वो ईस्ट की तरफ ऐसे मूव कर रहा है। Another body of same mass, दूसरी बॉडी है वो भी सेम मास है and same velocity moving towards north, वो जा रही है नॉर्थ की तरफ ऐसे करके, collides with former and move towards the north east. पहले वो कोलाइड्स करी, फॉर्मर पहले वाले के साथ कोलाइड किया उसने एंड then move करने लगी नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में। तो जिस टाइम जैसे मास था टू के जी और स्पीड टेन थी, ठीक है, तो वो इस डायरेक्शन में मूव कर रहा था, उसके पास मास भी था और वेलोसिटी भी थी, सेम यहीं पे था। लेकिन इस कंडीशन पे क्या है, हमारे पास यहाँ पे वेलोसिटी नहीं है, वो वेलोसिटी पूछी है, ठीक है। जब भी हम इनइलास्टिक वो कॉलिजन वाले क्वेश्चंस करते हैं ना, उसमें हमेशा एक चीज़ याद रखनी होती है, जो इनिशियल मोमेंटम होता है वो हमेशा इक्वल होता है फाइनल मोमेंटम के, ठीक है। तो पहले हम निकालेंगे इनिशियल मोमेंटम क्या होगा। इनिशियल पहले इस पे जा रहा है, सो पी होता है एम इंटू we, ठीक है, और ये कौन से डायरेक्शन पे है, ये है आई और ये है जे। तो हम लिखेंगे पहले इसमें टू इंटू, नहीं पहले लिखेंगे आई प्लस जे, क्योंकि बाद में वो इस डायरेक्शन पे भी गया है। जैसे आपको दो वैल्यू दी हो, एक आई वाले डायरेक्शन में एक वाई वाली में, तो आप जो लिखोगे उसका मैग्नीट्यूड लिखोगे, मतलब वो इस डायरेक्शन पे जो होती है उसको लिखा जाता है। सो दोनों को लिखेंगे तो ये एम वी जे की फॉर्म में हो गई। अगर हम इसका मैग्नीट्यूड निकालते हैं तो ये बन जाएगा root two M V. Magnitude तो पता हो कैसे निकलता है, दोनों का स्क्वायर करके, मतलब वी को भी लिख के यहाँ पे। सो ये हो गया रूट टू एम वी, ऐसे होता है। ये हो हमारा इनिशियल वाला, ठीक है। अब हमें देखना है फाइनल वाला क्या होगा। फाइनल वाले में हम क्या करेंगे, M V plus M V हो जाएगा टू एम वी। फाइनली वो इससे चल रहा है, इन दोनों का हम इक्वल रखेंगे, root two M V two M V. जो यहाँ पे हमारी स्पीड है जो यहाँ पे जैसे कि रूट टू है, यहाँ पे एम से तो एम कट हो जाएगा, रूट टू अपॉन में two into V equal V. जैसे हम रूट टू से टू काटेंगे तो ये कट होकर रूट टू जाएगा। ये जो स्पीड है ये हमारे पास गिवन थी टेन, सो टेन अपॉन में रूट टू इक्वल we, लेकिन ऑप्शन में ऐसा नहीं है तो हम इसको थोड़ा चेंज करेंगे। टेन रूट टू, जब भी रूट दिया हो नीचे, ऊपर नीचे रूट की मल्टीप्लाई कर दो। इधर आया टेन रूट टू, अपॉन में आया रूट टू और रूट टू की मल्टीप्लाई करके टू आता है, इससे ये कट, सो आया फाइव रूट टू जो हमारी वेलोसिटी आई है। एक मेटल बॉल है जिसका मास है टू के जी, वो मूव कर रही है with a velocity thirty six kilometre per hour. पहले हम इसकी वेलोसिटी को चेंज करेंगे मीटर पर सेकंड में, तो वो कैसे होता है, एक किलोमीटर में हो गए थाउजेंड मीटर और आवर में हो गए सिक्सटी मिनट एंड सिक्सटी सेकेंड। तो इससे ये कट, दो जीरो कट, इधर बचा three thirty six multiply ten upon में thirty six, thirty six thirty six cancel. So velocity जो आई वो आई टेन मीटर पर सेकेंड। जैसे आपको जब भी गिवन हो इस तरह से तो आप वैल्यू को रखो और फाइव डिवाइड बाई एटीन कर दो, सो वही वैल्यू निकल के आती है। ये फाइव डिवाइड बाई एटीन यही चीज़ है, जैसे आप इसको कट करोगे ना तो कट करके यही आएगा शॉर्टकट में। Has and head and collision with the stationary ball of mass three K G. Two K G का मास था जिसकी वेलोसिटी वो जा रहा है कि सॉरी स्टेशनरी बॉल है जिसका मास थ्री के जी है। टू वाले के पास वेलोसिटी थी टेन, लेकिन थ्री वाले के पास जीरो, स्टेशनरी है। If after the collision the two balls move together, अब कॉलिजन के बाद क्या हुआ, दोनों बॉल्स एक साथ मूव कर रही है। The loss in kinetic energy due to collision is, हमें काइनेटिक एनर्जी निकालनी है। तो जब भी इस तरह के क्वेश्चन होते हैं उसमें जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो ऐसे निकलेगी, ठीक है। तो V one minus V two का स्क्वायर भी होता है, पर लेकिन हमारे पास दूसरा वैल्यू नहीं है तो हम डायरेक्ट इसको ऐसे लिख देंगे। एम वन कितना है टू, एम टू है three, so two plus three, V ten का स्क्वायर कर दिया, सो हाफ इंटू सिक्स, तो जो वैल्यू आई है वो आई है सिक्सटी जूल काइनेटिक एनर्जी की। A mass of twenty K G moving with the speed of ten metre per second collides with, साथ साथ लिखते हैं जैसे कि एक मास है ट्वेंटी के जी जो कि मूव कर रहा है with a velocity ten metre per second and collides with another stationary ball of five K G. दूसरी बॉल है जिसका मास फाइव के जी है लेकिन वो स्टेशनरी है।
ये है हमारा इनिशियल मोमेंटम जो कि बुक में है, initial momentum equal final momentum होता है। तो ये हो गया एम वी। मोमेंटम क्या होता है, P equal M into V होता है ना, सो वही क्या है equal. As a result of the collision the two masses shift together, stick together. अब जो कॉलिजन के बाद क्या हुआ, जो मासेस है दोनों स्टिक हो गए हैं, स्टिक हो गए, एक हो गए। The kinetic energy of the composite mass will be, तो हम यहाँ पे निकालेंगे वी। यहाँ पे जो काइनेटिक एनर्जी, पहले हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, 200 क्योंकि 25 इक्वल, सो वी आया हमारे पास 8 मीटर पर सेकेंड। जो काइनेटिक एनर्जी निकालते हैं हम क्या होती है, हाफ एम वी स्क्वायर होती है, लेकिन यहाँ पे जो मास है वो होगा 25, ये वाला मास होगा। क्यों? क्योंकि वो बाद में स्टिक हो गए थे एक दूसरे के साथ, जिस वजह से हम यहाँ पे जो मास रखेंगे वो 25 रखेंगे, और वी का square 25 multiply 4, so 800 joule. A neutron having mass of, एक न्यूट्रॉन है जिसका मास है इतना है, and moving at ten power eight, जो कि इसकी वेलोसिटी है ten power eight metre per second, collides with the deuteron. अब ड्यूट्रॉन दिया हुआ है जो कि रेस्ट पे है, मतलब ड्यूट्रॉन का कुछ मास तो है लेकिन जो रेस्ट पे मतलब उसकी वेलोसिटी ज़ीरो हो गई, and stick to it, and बाद में वो स्टिक हो गया। जो ड्यूट्रॉन का मास गिवन है नीचे, then the speed of the combination is, मतलब पहले क्या था, जो न्यूट्रॉन था कुछ मास था उसका, वो मूव कर रहा था एक वेलोसिटी के साथ और वो जाके कोलाइड हुआ जाके मतलब, अ, ड्यूट्रॉन के साथ जो कि रेस्ट पे था, ठीक। अब जो मास था ड्यूट्रॉन का वो नीचे गिवन है, अब बोला है कि जो स्पीड होगी कॉम्बिनेशन की वो क्या होगी, तो हम करेंगे मोमेंटम है, momentum initial equal final momentum. So जब न्यूट्रॉन चला अपनी स्पीड से टेन की पावर एट से, और दूसरा जो मास था थ्री इंटू थर्टी फोर जो कि किस पे था, रेस्ट पे था, बाद में दोनों स्टिक हो गए, वो दोनों प्लस हो जाएंगे बाद में, जिसकी वेलोसिटी हमें निकालनी है वो वाली वेलोसिटी नहीं पता, हमें यही निकालनी है, ये जो वी इसके साथ मल्टीप्लाई में है, तो डायरेक्ट अब तो कैलकुलेशन है बस, इन दोनों का जब आप प्लस करोगे तो यही आएगा। इससे इसको कट किया, जब आप इसको से डिवाइड दोगे तो ये आएगा ज़ीरो पॉइंट थर्टी थ्री, मतलब थ्री थ्री के उसमें ही आएगा। लेकिन हमारा ऑप्शन में टेन की पावर थ्री है, फाइव है, सेवन और नाइन है, एट नहीं है। सो हम क्या करेंगे, पॉइंट को आगे शिफ्ट करेंगे। तो जैसे मान लो यहाँ पे इसको शिफ्ट करना है आगे, तो एक पावर हमने इसको लेके यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया, पॉइंट ऐसे शिफ्ट किया है, जैसे कि टेन की पावर सेवन, टेन, टेन की पावर सेवन और वन तो एट हो गई, लेकिन मैंने इसको खोल के लिखा तो ये इसकी मल्टीप्लाई इसमें की, तो metre per second. A particle of mass M moving with velocity v, एक पार्टिकल जिसका मास एम है मूव कर रहा है वेलोसिटी v के साथ, strike a stationary particle of mass two M, two M का पार्टिकल है लेकिन वो रेस्ट पे है, स्टेशनरी मतलब रेस्ट पे है, जीरो हो गया। इतना होता है जो कंडीशन होती है यहाँ तक, वो होती है इनिशियल मोमेंटम की, उसके बाद की जो होती है वो होती है फाइनल मोमेंटम की। एंड स्टिक इट, मतलब क्या हुआ, अब जो एम और टू एम है ये दोनों स्टिक हो गए हैं। The speed of the system will be, speed निकालनी है हमें ये वाली, तो जीरो हो गया, ये हो गया three M into V, M से एम कट हो जाएगा, वी डिवाइडेड बाय थ्री, जो ये स्पीड है वो इसकी निकल जाएगी। ये ना वो होता है पी जो इनिशियल होता है, जब भी आप कॉलिजन के क्वेश्चंस करो ना, ये चीज़ बहुत ज़रूरी है याद रखना, मोमेंटम जो होता है इनिशियल वो फाइनल मोमेंटम के इक्वल होता है। इसी से आपके क्वेश्चन सॉल्व होंगे जो कॉलिजन के दूसरे टाइप के क्वेश्चन होते हैं। Two putty balls of equal mass moving with equal velocity, दो बॉल्स हैं जिनके mass M one equal M two equal है और ईच और equal velocity in mutually perpendicular direction, perpendicular direction में चल रहे हैं, स्टिक टुगेदर आफ्टर कॉलिजन, लेकिन बाद में वो स्टिक हो गए हैं कॉलिजन के बाद, ठीक है। If the balls were initially moving with a velocity of 45 root two metre per second each, मतलब इतना था वो है इनिशियल मोमेंटम का सीन, आगे वाला जो है फाइनल का है। परपेंडिकुलर डायरेक्शन में एक ऐसे है और एक ऐसे है, ठीक। सो यहाँ पे हो जाएगा एम वी आई और यहाँ होगा एम वी जे, लेकिन हम कभी भी ऐसा नहीं लिखते हैं जैसे यहाँ पे लिखा हमने पी इनिशियल, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे जो इनका ये यहाँ पे लेते हैं, इसको मैग्नीट्यूड लेते हैं हम इसका, तो ये हो जाएगा रूट टू। एम कितना है, एम तो एम दोनों का इक्वल है और वी भी इक्वल है, ये ऐसे निकलता है M square V square, sorry M और वी, सो रूट टू, जैसे कि आप एम स्क्वायर we square करोगे यहाँ पे, एक और दो, इस वाले रूट से इसका कट, इससे इसका कट, लेकिन रूट टू रहेगा और एम वी हो जाएगा, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा था, after collision stick together after collision. अब यहाँ पे वो स्टिक हो गए हैं। If the balls were initially moving with a velocity, ये इनिशियली की बात की है, जो शुरू में वो जिस वेलोसिटी से घूम रही थी वो थी ये वाली वेलोसिटी, वो ये थी, और हमें निकालनी है the velocity of their combined mass after collision, ये हमें निकालनी है, ठीक है। हम क्या करेंगे, रूट टू एम वी जो है वो ये वाला है, ये हो गया two M into V, root two root two, जैसे कि एम से एम कट हो गया, रूट टू और रूट टू टू हो गए, forty five, two into V, two से टू कट, सो वी आ गया फोर्टी फाइव मीटर पर सेकेंड की स्पीड से स्टिक करने के बाद वो चलेंगे। The quantity that is not conserve in an inelastic collision is, ये तो डायरेक्टली थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन है। जैसे आप बुक में देखोगे inelastic collision में, तो उसमें आप एक चीज़ देखोगे, जब भी कॉलिजन होता है उसमें जो काइनेटिक एनर्जी है ना वो कभी भी कंजर्व नहीं होती। कंजर्व क्या होता है, सिर्फ मोमेंटम, क्योंकि हम जितने भी क्वेश्चन करते हैं हम क्या करते हैं, initial momentum equal final momentum, हमने सारे क्वेश्चन ऐसे ही किए थे। तो इसमें जो चीज़ होती है वो क्या होती है कि जो काइनेटिक एनर्जी है वो कभी भी कंजर्व नहीं होती। सो ऑप्शन ये, ये है जो नॉट कंजर्व, और जो मोमेंटम है ये होता है always conserve. A bag mass M hangs by a long thread, जैसे कि यहाँ से लॉन्ग थ्रेड से एक मास जो है एम जो है वो हैंग कर रहा है, ठीक, by a long thread and a bullet M comes horizontally, यहाँ से एक बुलेट आई है जो कि हॉरिजॉन्टली आ रही है विद वेलोसिटी we, जिसका मास एम है, यहाँ पे एम था ना, और वेलोसिटी we है, and get caught in the bag, और वो मतलब इसमें चली गई है, पहले ऐसे आ रही थी इसमें चली गई। Then for the combined system, तो हमें बताना है कि जो कंबाइंड सिस्टम के लिए क्या होगा। सबसे पहले जो बुलेट थी वो एम इंटू we की स्पीड से गई थी, लेकिन जो हमारा मास बैग का था वो तो स्टेशनरी था तो वो ज़ीरो हो गया, लेकिन बाद में वो उसके अंदर चली गई, सो वी हो गया M V M plus V. ये जो हमारी फाइनल वेलोसिटी निकली है, क्वेश्चन अभी नहीं निकला है। अब आगे हमें देखना है कि ऑप्शन में क्या है, मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी। हमें दो चीज़ निकाल के देखेंगे कि कौन सा ऑप्शन बैठा है। जैसे कि मोमेंटम हमारा क्या होता है, एम इंटू we होता है। वी जो है वो तो हम यही वाला रखेंगे जो हमने निकाला है, लेकिन यहाँ पे जो एम होगा ना वो दोनों का कंबाइंड मास होगा, एम प्लस एम वी हमने रखा ये वाला, तो इससे तो ये कट हो गया। एम वी, मोमेंटम दोनों ही ऐसे नहीं है तो ऑप्शन में दोनों कट हो गए। अब हम निकालेंगे काइनेटिक एनर्जी, वो होती है हाफ एम वी स्क्वायर। जो एम रखेंगे वो दोनों का समेशन ही होगा, एम प्लस एम। वी रखेंगे वो ये वाला होगा, M square V square and इसका स्क्वायर। दो यहाँ पे, यहाँ पे एक, इससे एक कट हो गया, तो उधर क्या बचा, M square V square two M plus M. ऐसा तो है, तो ये वाला है, लेकिन आप ये मत सोचना कि काइनेटिक एनर्जी जैसे कि हाफ एम वी स्क्वायर होती है तो ऑप्शन बी टिक कर दो, नहीं, पहले एक बार निकाल के देखना कैसे होगी वो। Two bodies of masses 0.1 K G, दो बॉडीज है जिसका मास एक का 0.1 के जी है और M two 0.4 K G, moves towards each other, मतलब एक दूसरे की तरफ आ रही है। जैसे ये हमारा एम वन है और ये एम टू है, मूव टूवर्ड्स ईच अदर, ये इसकी तरफ जा रही है, ये इसकी तरफ जा रही है, मतलब इनकी जब डायरेक्शन लिखेंगे हम वो प्लस में नहीं माइनस करेंगे। क्यों? क्योंकि वो एक दूसरे के तरफ जा रही है। और जिनकी स्पीड है, इसकी स्पीड है 1 मीटर पर सेकंड और इस वाले की है 0.1 metre per second. After collision they stick together, जैसे यहाँ से चला 1 मीटर पर सेकंड स्पीड लेके और ये यहाँ से चला, बाद में क्या हुआ, ये एम वन और एम टू स्टिक हो गए। In 10 second the combined mass travel, लेकिन 10 सेकेंड में ये कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर लेंगे। तो पहले हम वेलोसिटी निकालेंगे, क्योंकि हमारे पास क्या है, वेलोसिटी इक्वल डिस्टेंस अपॉन में टाइम होता है। ये हमें निकालना है, डिस्टेंस जो है वो ट्रैवल यही है, और हमें v इंटू टी करेंगे और इधर आएगा d। तो हमें क्या चाहिए उसके लिए, v चाहिए। V हम निकालेंगे, जो final momentum equal initial momentum वाला फॉर्मूला होता है, तो उससे निकालेंगे हम v। ये P final, so m into V one minus zero point four zero point one और नीचे एम वन, क्योंकि यहाँ पे वो स्टिक हो गए थे, zero point one plus zero point four. So अब क्या बना, zero point one, zero point zero four, zero point five, इसमें से माइनस होगा zero point zero six, zero point five, so यार ज़ीरो पॉइंट वन टू। ठीक है, ये हमारी वेलोसिटी आई है। हमें क्या निकालनी है, वेलोसिटी इनटू टाइम। टाइम हो गया टी, सो वो आया हमारे पास 1.2 मीटर।
A body of mass m moving with a constant velocity v, एक बॉडी है जिसका मास m है, वो मूव कर रही है कांस्टेंट वेलोसिटी v के साथ, हिट्स करती है another body of the same mass moving with the same velocity. वो हिट कर रही है दूसरे मास को जिसका भी सेम मास है और वेलोसिटी v है, but in the opposite direction. जब अपोजिट बोल दिया है तो यहाँ प्लस नहीं नेगेटिव आएगा। इतना है initial momentum and stick to it. अब इसके बाद क्या हुआ, बाद में वो उससे स्टिक हो गई है। The velocity of the compound after body after collision is, so m v minus m v, यहाँ हुआ two m into v. So ये दोनों हो गए ज़ीरो, इधर हुआ two m into v, zero point में टू एम जो भी है, यहाँ पे भी एम था, एम से एम कट, ज़ीरो पॉइंट में वी क्या हुआ, ज़ीरो आ गया। सो वी की जो वैल्यू है वो आ गई ज़ीरो। जैसे अगर आप ध्यान नहीं दोगे इसमें, मान लो वैसे तो आंसर यही है, मान लो आपने ध्यान नहीं दिया अपोजिट डायरेक्शन में और m v plus m v ही कर दिया और इधर टू एम इंटू we कर दिया, तो क्या होगा, जैसे कि टू एम वी और टू एम इंटू we, तो इससे क्या होगा, आप वी को वैल्यू को वी ही निकाल दोगे जो ऑप्शन में गिवन है, लेकिन वो गलत ऑप्शन भी दिया जाता है। अब ध्यान रखना क्वेश्चन में अपोजिट डायरेक्शन दिया हुआ था।